नमस्कार मित्रों, जय हिंद। मित्रों, मैं प्रमोद शर्मा आपका Youth Pathshala के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। बेटा जी, लास्ट क्लास में हमने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री खत्म किया था। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अगला अपना जो चैप्टर है वो अपन लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं रासायनिक बल गतिकी, केमिकल काइनेटिक्स या डायनामिक्स ऑफ काइनेटिक्स भी बोल सकते हैं। चलिए, कौन सा चैप्टर हुआ? रासायनिक बल गतिकी, केमिकल काइनेटिक्स। क्या चीज है रासायनिक बल गतिकी, पहले तो ये बात करें तो रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसमें हम किसी अभिक्रिया के वेग और वेग को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करते हैं, क्या कहलाती है? रासायनिक बल गतिकी कहलाती है। तो branch of chemistry in which we are studies about rate of reactions and factors affecting the rate of reaction, that is called chemical kinetics. क्या हुआ? रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसमें किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग एवं वेग को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन किया जाता है, क्या कहलाता है? केमिकल काइनेटिक्स कहलाता है। तो branch of science in which we are studies about the rate of chemical reaction and factors affecting the rate of chemical reaction. देखिए, पूरा चैप्टर, पूरी केमिकल काइनेटिक्स दो ही चीज पे टिकी हुई है। किस किस चीज पे? रासायनिक अभिक्रिया के वेग पे, वेलोसिटी क्या थी, और वेग को प्रभावित करने वाला कारक क्या था, फैक्टर्स क्या थे, ये सारी बात इसके अंदर हम लोग करेंगे। तो रासायनिक बल गतिकी में, केमिकल काइनेटिक्स में यदि मैं डिस्कस करूं बेटा जी, तो मेरे पास पहला जो टॉपिक आता है वो आता है रासायनिक अभिक्रिया का वेग। पहला टॉपिक कौन सा आया? रासायनिक अभिक्रिया का वेग। देखिए, वेग से मतलब क्या है या अभिक्रिया वेग से मतलब क्या है?
अभिक्रिया वेग, rate of chemical reaction, rate of reaction को डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। देखो वेग क्या चीज हुई, अगर वेग की बात मैं करूं तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता का, उत्पादों की सांद्रता में समय के साथ हुआ परिवर्तन क्या कहलाएगा? रासायनिक अभिक्रिया का वेग कहलाएगा। The change in concentration of any one of reactant or product in a given time is called rate of reaction. क्या बोला हमने, परिभाषा क्या हुई? किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता में समय के साथ हुआ परिवर्तन क्या कहलाता है? रासायनिक अभिक्रिया का वेग कहलाता है। क्या लिख सकते हैं? इकाई समय में किसी भी अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में हुआ परिवर्तन क्या कहलाता है? अभिक्रिया वेग कहलाता है। क्या हुआ? इकाई समय में किसी भी अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में हुआ परिवर्तन अभिक्रिया वेग कहलाता है। क्या कहलाएगा बेटा जी? अभिक्रिया वेग कहलाता है। The change in concentration of any one of reactant or product in a unit time is called rate of reaction. देखिए क्या हुआ, किसी भी अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में, क्या बोल रहा है डेफिनेशन, क्या बोल रही है, वेग क्या हुआ, अभिक्रिया वेग क्या हुआ, किसी भी अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में यूनिट टाइम में, इकाई समय में हुआ परिवर्तन क्या कहलाएगा? अभिक्रिया का वेग कहलाएगा। यानी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को हम अभिकारकों के आधार पर भी दे, दे सकते हैं, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन चेंज पे भी बेस पे भी दे सकते हैं और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन चेंज के बेस पे भी दे सकते हैं। अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन के आधार पर भी बताया जा सकता है और उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन के आधार पर। जरूरी नहीं है कि सभी, यानी रासायनिक अभिक्रिया का वेग किसी भी, कोई भी एक के बेस पे भी आप निकाल सकते हो। वेग क्या है? किसी भी अभिकारक, यानी यदि किसी अभिक्रिया में एक से ज्यादा अभिकारक या उत्पाद है तो वेग किसी भी एक अभिकारक के आधार पे, या किसी भी एक उत्पाद के आधार पर, किसी के भी आधार पर रासायनिक अभिक्रिया के वेग को हम लोग क्या कर सकते हैं बेटा जी, कैलकुलेट कर सकते हैं, परिकलित कर सकते हैं। डेफिनेशन क्या कह रहा है, किसी भी अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में इकाई समय में हुआ परिवर्तन क्या कहलाता है, अभिक्रिया का वेग कहलाता है। क्लियर, अंडरस्टैंड? यानी अभिक्रिया, देखो डेफिनेशन के बेस के ऊपर देना चाहूँ तो अभिक्रिया के वेग को हम दो तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं, दो तरीके से दर्शा सकते हैं। कैसे कैसे? अभिकारकों की सांद्रता में हुई कमी के आधार पर दर्शा सकते हैं और उत्पाद की सांद्रता में हुई वृद्धि के आधार पर दर्शा सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, कैसे कैसे दर्शा सकते हैं सब? पहले कैसे दर्शा सकते हैं, अभिकारक की सांद्रता में हुई कमी के आधार पर। किसके आधार पर बेटा जी? या फिर उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि के आधार पर। दो तरीके से हम लोग एक्सप्लेन करते हैं। We are able to explain the rate of reaction in two ways. Which two ways are there? First one, the decrease in concentration of reactant, और second one, the increase in concentration of product is there. किसके बेस पे दर्शा सकते हैं? अभिकारक की सांद्रता में हुई कमी के आधार पे दर्शा सकते हैं, और प्रोडक्ट जो था, उत्पाद जो था, उसकी सांद्रता में कितनी वृद्धि हो रही है उस वृद्धि के आधार पर दर्शा सकते हैं। तो रेट ऑफ रिएक्शन को एक्सप्लेन करने का टू टाइप है, रिएक्टेंट के बेस पे और प्रोडक्ट के बेस के ऊपर। क्लियर? देखो एक बहुत इंटरेस्टिंग थिंग रहूँ, अगर किसी भी रिएक्शन को मैं डिस्कस करूँ, देखिए मेरी बात बहुत अच्छे से समझिएगा, पूरी रिएक्शंस के, पूरी रिएक्शंस जब तक हैपन हो रही है, कोई भी रिएक्शन जब तक घटित हो रही है, कोई भी अभिक्रिया जब तक हो रही है, तो रासायनिक अभिक्रिया का वेग स्थिर नहीं रहता, परिवर्तित होता रहता है। क्या है? पूरी अभिक्रिया का पूरी अभिक्रिया के दौरान वेग स्थिर नहीं रहता, परिवर्तित होता रहता है। क्या बोला हमने? पूरी रिएक्शंस के पूरी रिएक्शंस जब तक हैपन रहती है, वेग is, velocity is doesn't constant, rate of reaction is does not constant, it's a variable, it's a variable with time also, it's a variable with change in concentration of reactant और प्रोडक्ट आल्सो। देखिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज मेरे पास कोई रिएक्टेंट था, किसमें कन्वर्ट हो रहा है? प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। अभिकारक किसमें बदल रहा है? उत्पाद में बदल रहा है। स्टार्टिंग में जब क्या है, स्टार्टिंग में क्या है हमको बहुत अच्छे से मालूम है, सिर्फ रिएक्टेंट प्रेजेंट है, प्रोडक्ट है ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ अभिकारक उपस्थित है, उत्पाद है ही नहीं। क्लियर? अभिकारक उपस्थित है, अभिकारकों की सांद्रता अधिकतम है, तो अभिक्रिया का वेग क्या होगा? अधिकतम होगा। यानी प्रारंभ में, स्टार्टिंग में जैसे रिएक्शन स्टार्ट हुई, रेट क्या, रेट ऑफ रिएक्शन क्या है? मैक्सिमम। अभिक्रिया के प्रारंभ में क्या है? वेग अधिकतम है। जैसे जैसे आगे जाते जाएँगे वैसे वैसे वेग घटता जाएगा। स्टार्टिंग में जल्दी घटता है, फिर धीरे धीरे और कम घटता है और अंत में बहुत कम हो जाता है, लेकिन कभी जीरो नहीं होता। Remember that very important thing, rate of reaction never becomes zero. कभी भी जीरो नहीं होता, कम होता जाएगा। प्रारंभ में क्या होगा, स्टार्टिंग में क्या होगा, अभिकारकों की सांद्रता अधिकतम है, तो यहां पर वेग क्या होगा? अधिकतम होगा, मैक्सिमम होगा। फिर धीरे धीरे क्या होगा बेटा जी? घटेगा। फिर क्या होगा, स्टार्टिंग में तेजी से घटता है और एंड में क्या हो गया, बहुत कम, किंतु कभी भी जीरो नहीं होता। क्या बोला हमने? स्टार्टिंग में रेट ऑफ रिएक्शंस बहुत ज्यादा है, मैक्सिमम होता है, अधिकतम होता है। स्टार्टिंग में तेजी से घटता है, फिर धीरे धीरे घटता है और अंत में बहुत कम हो जाता है, लेकिन कभी भी जीरो नहीं होता। ये जीरो नहीं हो रहा, इससे एक लाइन और निकल के आ रही है, क्या? Chemical reaction never completed 100%। कोई भी रासायनिक अभिक्रिया शत प्रतिशत पूर्ण नहीं होती। ध्यान रखिएगा ये चीज। क्या बोल रहे हैं? प्रारंभ में वेग अधिकतम होता है, in starting rate of reaction is maximum. Then क्या हो रहा है, पहले क्या हो रहा है बेटा जी, तेजी से घटता है, फिर क्या हो रहा है, धीरे धीरे घटता है, फिर क्या हो रहा है, स्लोली डिक्रीज हो रहा है, अंत में बहुत कम हो जाता है, किंतु शून्य नहीं होता। क्या बोला है? रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो स्टार्टिंग में बहुत तेज है, बहुत तेज है, स्टार्टिंग में मैक्सिमम होता है, फिर तेजी से घटता है, फिर बाद में क्या होगा, धीरे धीरे स्लो होगा और एंड में बहुत कम हो जाता है, लेकिन कभी भी जीरो नहीं होता। क्लियर, अंडरस्टैंड? अब ये प्रारंभ में अधिकतम है, क्यों है अधिकतम साहब, रीजन क्या है इसका? तो इसका रीजन हो गया बेटा जी, अभिकारकों की सांद्रता अधिकतम होती है। भाई स्टार्टिंग में जो रेट ऑफ रिएक्शन मैक्सिमम है, अधिकतम है, उस अधिकतम होने का कारण क्या हो गया, क्योंकि स्टार्टिंग के अंदर जो हमारे कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट की, अभिकारकों की सांद्रता क्या है, वो अधिकतम है, मैक्सिमम है। क्लियर, अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड। अब इसके बेस के ऊपर देखूं तो रासायनिक अभिक्रिया का वेग बेटा जी मेरे पास तीन प्रकार का है। यहां पे न्यूमेरिकल भी बनते हैं और कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन भी बनते हैं। तो टॉपिक क्या आ गया मेरे पास, अभिक्रिया वेग के प्रकार, types of rate of reaction. कितने प्रकार के हैं? तो बेटा जी अभिक्रिया वेग कितने प्रकार का होता है? अभिक्रिया वेग तीन प्रकार का होता है। रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन कितने टाइप की हो गई? तो बेटा जी rate of chemical reaction are basically three type. कितने टाइप की है? तीन प्रकार की है। तो रासायनिक अभिक्रिया का जो वेग है वो वेग कितने प्रकार का है? तीन प्रकार का वेग है। कौन कौन सा है वो अभी हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। देखिए तीन प्रकार का कौन कौन सा है? औसत वेग है, ताक्षणिक वेग है और तीसरा होता है प्रारंभिक वेग। कौन सा हो गया? पहला हो गया मेरा औसत वेग, एवरेज वेलोसिटी। दूसरा हो गया ताक्षणिक वेग, इंस्टेंट वेलोसिटी, और तीसरा होता है प्रारंभिक वेग। जो न्यूमेरिकल बनते हैं हमारे पास वो नॉर्मली बनते हैं ताक्षणिक वेग पे और औसत वेग के ऊपर न्यूमेरिकल्स बनते हैं। किस टाइप के बनते हैं वो भी अभी इसी टॉपिक के अंदर डिस्कस करेंगे। देखिए बेटा जी, अगर डिस्कस करूं, पहला पॉइंट मैं डिस्कस करूं वेग का, तो अभिक्रिया का वेग जो है कितने प्रकार का है? तीन प्रकार का है, औसत वेग, ताक्षणिक वेग और क्या आया, प्रारंभिक वेग। पहला वेग हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, औसत वेग को डिस्कस कर रहे हैं। अंडरस्टैंड? देखो क्या हुआ, औसत वेग या एवरेज वेलोसिटी या एवरेज रेट Of Reaction क्या हुआ? पहला कौन सा डिस्कस किया, औसत वेग, एवरेज वेलोसिटी। ये क्या हुआ, एवरेज वेलोसिटी या औसत वेग क्या हुआ? किसी भी निश्चित समय में या किसी भी दिए गए समय में अभिकारकों की सांद्रता में हुई कमी या उत्पाद की सांद्रता में हुई वृद्धि को क्या बोल रहे हैं? किसी भी निश्चित समय में, किसी भी दिए गए समय में अभिकारकों की सांद्रता में जितनी कमी हो रही है या उत्पाद की सांद्रता में जितनी वृद्धि हो रही है, उसके अंदर यदि परिवर्तन में जो समय लग रहा है, जो टाइम हमने यूज किया उससे डिवाइड कर देंगे, उसका भाग दे देंगे, तो प्राप्त वेग क्या होगा मेरे पास? औसत वेग होगा। क्लियर? औसत वेग होगा। क्या बोलेंगे उसको? औसत वेग। तो क्या बोला हमने, डेफिनेशन क्या हुई? किसी निश्चित समय में, फिक्स टाइम हो गया, किसी निश्चित समय में अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता में हुए परिवर्तन में समय का भाग देने पर प्राप्त वेग क्या कहलाता है? औसत वेग कहलाता है।
क्या कहलाता है? औसत वेग कहलाता है। क्या बोला हमने? औसत वेग या एवरेज वेलोसिटी क्या हुई? किसी भी जो टाइम पीरियड है उस टाइम पीरियड में किसी भी निश्चित समय में अभिकारकों और उत्पादों की सांद्रता में जो परिवर्तन हो रहा है उसको टाइम से डिवाइडेड कर देंगे तो जो वेलोसिटी मेरे को मिली उस वेलोसिटी को हमने क्या कह दिया? औसत वेग कह दिया। The if change of concentration of any one of reactant और product is divided by taken time, is divided by taken time, the change in that divided by taken time, that velocity is called average velocity. उस वेग को क्या कहेंगे हम लोग? औसत वेग कहेंगे। क्लियर? अंडरस्टैंड? यानी औसत वेग क्या हो गया? देखिए समझिएगा, एवरेज वेलोसिटी, औसत वेग को हम किससे दिखा रहे हैं? आर एवरेज से दिखा रहे हैं। किससे दिखा रहे हैं? आर एवरेज से। ये क्या हो गया मेरा? औसत वेग हो गया बेटा जी। तो औसत वेग क्या हुआ? अभिकारकों की सांद्रता में हुआ परिवर्तन। क्या बोला हमने? अभिकारकों की सांद्रता में हुआ परिवर्तन अपॉन परिवर्तन में लगा समय। यहां पे हम लिख रहे हैं नेगेटिव, माइनस, और सेम वन दूसरा एग्जांपल इसके बेस पे उत्पादों की सांद्रता के आधार पे देना चाहूं तो क्या हो गया? औसत वेग क्या हो गया? उत्पादों की सांद्रता में हुआ परिवर्तन अपॉन परिवर्तन में लगा समय, किसके बेस पे? पॉजिटिव। देखिए यहां पे फिर बहुत अच्छे से बात समझिएगा, रिएक्टेंट के बेस पे दे रहा हूं तो साइन नेगेटिव है, चिन्ह नेगेटिव है, और प्रोडक्ट के बेस पे दे रहा हूं तो चिन्ह पॉजिटिव है। देखिए फिर वैल्यूज या नेगेटिव या पॉजिटिव नहीं है, सिर्फ साइन नेगेटिव या पॉजिटिव है। जब भी आप रेट ऑफ रिएक्शन निकाल रहे हैं, रिएक्टेंट के बेस पे निकाल रहे हैं, अभिकारक के बेस पे निकाल रहे हैं, तो वैल्यूज हम लोग क्या देते हैं? नेगेटिव देते हैं। वैल्यूज नेगेटिव नहीं है, फिर क्या कह रहा हूं? साइन नेगेटिव है। ये क्या शो कर रहा है? रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, और प्रोडक्ट के लिए साइन क्या दे रहे हैं?
पॉजिटिव दे रहे हैं, धनात्मक दे रहे हैं। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव साइन वैल्यूज पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं है, क्या शो कर रही है? अभिकारक के बेस पे यदि एवरेज वेग निकाला, अभिकारक की सांद्रता के ऊपर आधार पे निकाला, तो क्या दे रहे हैं? नेगेटिव साइन दे रहे हैं। नेगेटिव साइन का मीनिंग क्या हुआ? रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, अभिकारक की सांद्रता घट रही है। और प्रोडक्ट के बेस पे दे रहे हैं, उत्पाद के बेस पे दे रहे हैं, तो साइन क्या आ रहा है मेरा? पॉजिटिव हो रहा है। ये साइन नेगेटिव या पॉजिटिव है, वैल्यूज नेगेटिव या पॉजिटिव नहीं है। अंडरस्टैंड? अंडरस्टैंड? क्या लाइन लिख सकते हैं? साइन नेगेटिव का मीनिंग क्या हुआ? देखिए क्या हो रहा है, अभिकारक की सांद्रता में कमी। और पॉजिटिव साइन का मीनिंग क्या है? उत्पाद की सांद्रता में क्या हो रही है बेटा जी? वृद्धि हो रही है। तो साइन नेगेटिव और positive means the change in concentration of reactant and product. If negative, it's mean concentration of reactant are decreases, or on the basis of product it's a positive, it's mean concentration of products are increases. Clear? Understand? Understand? चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं, इसको हम एग्जांपल से बहुत अच्छे से समझेंगे। हम एग्जांपल के बेस के ऊपर एक्सप्लेन कर रहे हैं इसको। चलिए मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं। मेरे पास एक रिएक्शन है, R is convert into product, अभिकारक किसमें बदला? उत्पाद में। अब मान लेते हैं, मान लिया मैंने यहां पे टी वन टाइम है और ये टी टू टाइम है, तो टी वन समय पर सांद्रताएं क्या होगी? रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में मान लेता हूं आर वन और प्रोडक्ट की मान लेता हूं पी वन, और टी टू समय पर कंसंट्रेशन क्या हो गई बेटा जी? Are to और पी टू। यानी टी वन समय पर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन क्या मान ली? आर वन और प्रोडक्ट की क्या मान ली? पी वन। और टी टू समय के ऊपर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन हम लोग क्या कह रहे हैं? Are to है और प्रोडक्ट की क्या है बेटा जी? पी टू है। क्लियर? अंडरस्टैंड? अंडरस्टैंड? चलिए तो अब इसके बेस के ऊपर देखिए, अगर समय में परिवर्तन डेल्टा टी कैलकुलेट करूंगा, समय में परिवर्तन परिकलित करूं मैं, चेंज इन टाइम, तो समय में परिवर्तन क्या हो जाएगा बेटा जी? डेल्टा टी की वैल्यू क्या हो गई? T two minus T one. Delta T की वैल्यू क्या हो गई? T two minus T one. Suppose ये 10 सेकंड था, ये 20 सेकंड हो गया, तो टी डेल्टा टी क्या हो गई? 20 माइनस 10 कितना हो गया? 10 आ गया। कितना आ गया बेटा जी? 10 आ गया। क्लियर, अंडरस्टैंड? और अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन क्या हो जाएगा? अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन, डेल्टा आर की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा जी? R two minus R one. देखिए यहां समझिएगा, सपोज स्टार्टिंग में T1 पे कंसंट्रेशन मान लेता हूं मैं 10 मोल और T2 पे रह गया 5 मोल, तो क्या हो जाएगा? 5 माइनस 10, कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, सांद्रता घट रही है, इसलिए डेल्टा आर का साइन नेगेटिव है, वैल्यूज नेगेटिव नहीं है। Clear, understand, understand? Same one, यदि उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन देखूं, उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन डेल्टा पी क्या हो गया बेटा जी? P2 minus P1। Delta P क्या हो गया बेटा जी? P2 minus P1 हो गया। क्या हो गया? P2 minus P1। अब देखिए, सपोज मैं कह रहा था ये P2 है, यहां पे P, P2, P1 और P2 है, तो स्टार्टिंग में सपोज ये 5 मोल था तो ये 10 मोल था, तो 10 माइनस 5 वैल्यूज क्या हो गई? पॉजिटिव की 5, क्योंकि उत्पाद की सांद्रता बढ़ रही है, अभिकारक की सांद्रता में क्या हो रही है? कमी हो रही है। तो इसीलिए जब भी रिएक्टेंट के बेस पे आप देते हो तो साइन क्या आता है? नेगेटिव आता है, और प्रोडक्ट के बेस पे देते हो तो साइन क्या आता है? साइन क्या आता है बेटा जी? पॉजिटिव आता है। क्लियर, अंडरस्टैंड? चलिए, इसका मीनिंग अगर मैं एवरेज वेलोसिटी लिखना चाहूं, औसत वेग लिखना चाहूं, देखो इसी रिएक्शन के लिए औसत वेग लिखूं तो आर एवरेज क्या हो जाएगा? आर एवरेज की वैल्यू क्या होगी बेटा जी? Minus delta R upon delta T, और प्रोडक्ट के बेस पे लिखूं तो क्या हो जाएगा? Plus delta P upon delta T. क्या आ जाएगा? Minus delta R upon delta T, और प्रोडक्ट के बेस पे लिख रहे हैं तो क्या हो जाएगा? Delta P upon delta T. इसका मीनिंग क्या हुआ? Minus delta R upon delta T क्या दिखा रहा है? आर के विलुप्त होने की दर दिखा रहा है। It's shows the decrease in concentration of reactant और डिसअपीयरेंस ऑफ रिएक्टेंट। क्या दिखा रहा है? आर के विलुप्त होने की दर को दर्शा रहा है। देखो क्या हो गया, अभिकारक के विलुप्त होने की दर क्या हो गई?
अभिकारक के विलुप्त होने की दर, ये क्या हो गई? Minus delta R upon delta T. ये किसकी है? रिएक्टेंट की डिसअपीयरेंस की रेट है। किसकी है? अभिकारक के विलुप्त होने की दर है, अभिकारक के डिसअपीयरेंस की रेट है। Clear, understand? अब इसी के बेस पे उत्पाद के बनने की दर क्या होगी? उत्पाद के प्रोडक्ट के फॉर्म्ड होने की रेट क्या होगी? तो उत्पाद के बनने की दर क्या हो गई? Plus delta P upon delta T. Clear? किसके बेस पे? रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, तो ये किसको शो कर रहा है मेरे को? रिएक्टेंट के डिसअपीयरेंस की रेट को शो कर रहा है, आर के अभिकारक के विलुप्त होने की दर को दर्शा रहा है, और ये क्या दर्शा रहा है? उत्पाद के बनने की दर को दर्शा रहा है, उत्पाद की प्रोडक्शन फॉर्म को दिखा रहा है। Clear, understand, understand? देखिए इसी रिएक्शन के अगर अगर मैं स्ट्राइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग देखूं, क्या बोल रहे हैं? इसी अभिक्रिया को, इसी रिएक्शन को आर और पी को स्ट्राइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग देख रहे हैं, रस समीकरण मिति के अकॉर्डिंग देख रहे हैं, तो यहां पे ये क्या शो कर रहा है? जिस रेट से आर डिसअपियर हो रहा है उसी रेट से क्या हो रहा है? पी फॉर्म्ड हो रहा है। यानी जिस दर से आर विलुप्त हो रहा है उसी दर से क्या हो रहा है? उत्पाद बन रहा है। रस समीकरण मिति इसी रिएक्शन के लिए, कौन सी? इसी रिएक्शन के लिए रस समीकरण मिति या स्ट्राइकियोमेट्री मेरे को क्या कह रही है? क्या कह रही है? यानी जितने समय में, क्या बोला इसका मतलब, जितने समय में आर का एक मोल विलुप्त हुआ उतने ही समय में क्या हुआ? पी का एक मोल बना। स्ट्राइकियोमेट्री क्या एक्सप्लेन कर रही है इसमें बेटा जी? स्ट्राइकियोमेट्री क्या एक्सप्लेन कर रही है? जितने टाइम में रिएक्टेंट का एक मोल डिसअपियर हुआ उतने ही टाइम में प्रोडक्ट का एक मोल क्या हो रहा है? फॉर्म्ड हो रहा है। अब देखिए रेट ऑफ रिएक्शन पे ऑलवेज स्ट्राइकियोमेट्री एप्लीकेबल होती है। क्या बोला? रेट ऑफ रिएक्शन पे स्ट्राइकियोमेट्री क्या होती है? ऑलवेज एप्लीकेबल होती है। रस समीकरण मिति हमेशा लगती है। कहानी इसी रस समीकरण मिति की है, इसी स्ट्राइकियोमेट्री की है। क्लियर, अंडरस्टैंड? क्या लिख सकते हैं? स्ट्राइकियोमेट्री क्या कह रही है? देखिए रस समीकरण मिति के अनुसार क्या हो रहा है?
इस रिएक्शन के लिए डिस्कस कर रहे हैं आर और पी के अकॉर्डिंग। तो अकॉर्डिंग टू द स्टोइकियोमेट्री क्या आ रहा है, आर के विलुप्त होने की दर और पी के फॉर्म्ड होने की दर क्या है, सेम है। क्लियर? इसका मतलब क्या हुआ, जितने समय में आर का एक मोल विलुप्त हो रहा है उतने ही समय में क्या हो रहा है, पी का एक मोल बन रहा है। क्या लिखेंगे, जितने समय में आर का एक मोल विलुप्त होता है उतने ही समय में पी का एक मोल बनता है। तो according to the stoichiometric the time in which one mole of reactant is dis disappear in the same time one mole of product is formed. यानी जितने समय में आर का एक मोल विलुप्त होगा उतने ही समय में क्या होगा, पी का एक मोल बनेगा। क्लियर? अंडरस्टैंड? अंडरस्टैंड? चलिए इसको कुछ और एग्जांपल से हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखिए अगर मैंने रिएक्शन ले ली, A is convert into B, A किसमें बदल रहा है, बी में बदल रहा है। अब अभिकारक कौन हो गया, ए हो गया, उत्पाद कौन हो गया, आर हो गया। तो rate, average rate of reaction क्या होगा बेटा जी मेरे पास, औसत वेग क्या होगा, minus delta A upon delta T किसके इक्वल हो गया, plus delta B upon delta T. यानी जितने समय में आर की जितनी मात्रा विलुप्त हो रही है, जितने समय में बी ए विलुप्त हो रहा है, ए डिसअपियर हो रहा है, उतने ही समय में क्या हो रहा है बेटा जी, बी फॉर्म्ड हो रहा है। उतने ही टाइम में क्या हो रहा है, बी फॉर्म्ड हो रहा है। क्लियर? अंडरस्टैंड? अंडरस्टैंड? चलिए एक और एग्जांपल ले लेता हूं, इसका एक और एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं। मैंने कहा A is convert into two B, क्या होगा, A is convert into two B. देखिए अब अगर मैं इसका ए के विलुप्त होने की दर बताऊं, डिसअपियरेंस रेट ऑफ ए, तो क्या हो जाएगा मैं बेटा जी, minus delta A upon delta T. ये तो क्या हो गई, ए के विलुप्त होने की दर हो गई, rate of disappearance of A हो गया। चलिए अब बी के बेस के ऊपर डिस्कस करूं तो बी के बेस के ऊपर क्या आएगा, बी के बनने की दर क्या होगी, बी के बनने की दर हो जाएगी minus delta B upon delta T. But अगर रस समीकरण मिति स्टाइकियोमेट्री इस रिएक्शन के देखें तो ए का एक मोल कितने में बदल रहा है, बी के दो मोल में बदल रहा है। स्टाइकियोमेट्री रस समीकरण मिति क्या कह रही है इसके लिए, ए का एक मोल कितने में बदला, बी के दो मोल में बदला। तो स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग क्या होगा, क्या हो जाएगा, एवरेज रेट क्या हो जाएगा बेटा जी, minus delta A upon delta T किसके इक्वल हुआ, plus one by two delta B upon delta T. इसका मतलब देखिए, एक मोल ए जितने टाइम में डिसअपियर हो रहा है, एक मोल ए जितने समय में विलुप्त हो रहा है, उतने ही समय में क्या हो रहा है, बी के दो मोल बन रहे हैं। इसका मतलब ए के विलुप्त होने की दर, इसका मतलब क्या हुआ बेटा जी, ए के विलुप्त होने की दर किसके बराबर हुई, ए के विलुप्त होने की दर किसके बराबर हुई, बी के आधा बनने की बराबर हुई, क्योंकि दो मोल बन रहे थे। क्लियर? तो ए के विलुप्त होने की दर किसके बराबर है, बी के बनने की दर के आधे के बराबर है। यानी जितने टाइम में ए का एक मोल विलुप्त हो रहा है उतने ही टाइम में बी के क्या होंगे, आधे मोल्स का रेट क्या हो जाएगी, आधी होगी, क्योंकि बी कितने बन रहे थे, दो बन रहे थे। ये किसके अकॉर्डिंग आ रहा है बेटा जी, स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग आ रहा है, रस समीकरण मिति के अकॉर्डिंग आ रहा है। क्लियर, अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड? तो स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग क्या हुआ, जितने टाइम में ए डिसअपियर हुआ उतने टाइम में, यानी ए के डिसअपियर होने की रेट किसके इक्वल होगा, बी के हाफ बनने की रेट के इक्वल होगा। क्लियर, अंडरस्टैंड? चलिए इसको एक एग्जांपल से हम लोग और समझ लेते हैं। मैंने कहा N1 mole of A is react with N2 mole of B and give मेरे को M1 mole of C and M2 mole of D। N1 mole A के N1 मोल B के N2 मोल से अभिक्रिया करके C का M1 मोल दे रहे हैं और D का M2 मोल दे रहे हैं। क्लियर, अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड? देखिए अगर इसके बेस पे स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग चलूं तो रस समीकरण मिति के अनुसार क्या हो जाएगा बेटा जी, क्या होगा? Minus one upon M one delta A upon delta T, या क्या हो जाएगा? Minus one upon N two, N one आई है, एन टू क्या हो जाएगा? Delta B upon delta T, या क्या हो जाएगा बेटा जी? Plus one upon M one delta C upon delta T, या क्या हो जाएगा? Plus one upon M two delta D upon delta T. ये किसके अकॉर्डिंग आया? स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग आया, रस समीकरण मिति के अनुसार आया। किसके अनुसार आया बेटा जी? स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग आया। क्लियर, अंडरस्टैंड? चलिए कुछ और एग्जांपल ले लेते हैं, कुछ और एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज मैंने कह दिया टू एच आई, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, two H I is decompose into H two plus I two. तो अकॉर्डिंग वही स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग देखूंगा तो क्या हो जाएगा? Minus one by two delta H I upon delta T, या plus delta H two upon delta T, या plus delta I two upon delta T. देखो इस इक्वेशन का मीनिंग क्या है, हर एक के बेस पे अलग-अलग रेट ऑफ रिएक्शन निकालते हैं, बट स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग इसकी जितनी वैल्यू होगी उतनी वैल्यू किसकी होगी, इसकी होगी, उतनी वैल्यू किसकी होगी, इसकी होगी। किसके अकॉर्डिंग आ रहा है? स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग आ रहा है, रस समीकरण मिति के अनुसार आ रहा है। किसके अनुसार आया बेटा जी? रस समीकरण मिति के अनुसार आया। क्लियर, अंडरस्टैंड? चलिए आपके लिए और एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग। मैंने एग्जांपल ले लिया साहब, N2 is react with 3H2 and give 2NH3। तो आर एवरेज में निकालूं तो क्या हो जाएगा? Minus delta N2 upon delta T किसके इक्वल हुआ? Minus one by three delta H two upon delta T के, या फिर plus one by two delta N H three upon delta T. किसके अकॉर्डिंग आ रहा है बेटा जी? स्टाइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग आ रहा है, रस समीकरण मिति के अनुसार ही क्या आ रहे हैं, ये मेरे पास वैल्यूज आ रही है। क्लियर, अंडरस्टैंड?
अंडरस्टैंड? देखो बेटा जी, अब एक चीज और रख, याद, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वन है। जब भी कोई गैसीय अभिक्रिया ले रहा हूं तो गैसीय अभिक्रियाओं में जो सांद्रता है वो क्या होता है, गैसीय अभिक्रियाओं को रेट ऑफ रिएक्शन को हम कंसंट्रेशन के बेस पे नहीं शो करते। किसके बेस पे शो करते हैं? आंशिक दाब के बेस के ऊपर, पार्शियल प्रेशर के ऊपर किस शो करते हैं। किसके बेस पे? पार्शियल प्रेशर के ऊपर शो करते हैं। तो गैसीय अभिक्रियाओं में सांद्रता क्या होती है? आंशिक दाब के समानुपाती होती है। क्लियर? तो अभिक्रिया को वेग को उत्पाद या अभिकारक के आंशिक दाब में परिवर्तन के आधार पर शो करते हैं। किसके आधार पर शो करते हैं? आंशिक दाब में परिवर्तन के आधार पर शो करते हैं। तो गैसीय अभिक्रियाओं में सांद्रता आंशिक दाब के समानुपाती होती है। इसका मीनिंग क्या हुआ? ऐसी अभिक्रियाओं के लिए औसत वेग को या वेग ही लिख सकते हैं, सारे वेग वही आएगा, अभिकारक एवं उत्पाद के आंशिक दाब में परिवर्तन के आधार पर दर्शाते हैं। किसके आधार पर दर्शाते हैं बेटा जी? आंशिक दाब में परिवर्तन के आधार पर। किसके बेस पे शो करते हैं? आंशिक दाब में, पार्शियल प्रेशर में चेंज के बेस के ऊपर शो कर रहे हैं। किसके आधार पे? आंशिक दाब में परिवर्तन के आधार पे, पार्शियल प्रेशर में चेंज के बेस के ऊपर शो करते हैं। क्लियर? अंडरस्टैंड? अंडरस्टैंड? चलिए अगला दूसरा वेग आता है ताक्षणिक वेग। तो ताक्षणिक वेग बेटा जी हम लोग डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर। आई थिंक सो आज के लिए इतना बहुत है। इसी रेट ऑफ रिएक्शन पे ताक्षणिक वेग, प्रारंभिक वेग हम लोग डिस्कस करके इस पे न्यूमेरिकल किस प्रकार के बनते हैं वो हम लोग और डिस्कस करेंगे। I think so it's enough for today. Thank you, thank you so much.